हैलो दोस्तो बिहार समाचार में आप सभी का स्वागत है दोस्तो आज किस वीडियो में बिहार के तमाम बाड़ी खबरे जो आपके लिए जरूरी है उसे देखेंगे तो फटफट से आप सभी इस वीडियो को एक प्यारा लाई जरूर कर दे और आप बिहार के किस जिले में रहते हैं साथ हैं आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप आप नीचे कॉमेंट करके जरूर पुछे इसे में जो अमिद्वार इन पदो के लिए अपलाई करना चाहते हैं और योग है वे आविदन कर सकते हैं अप्लाइ करने के लिए अमिद्वारों को दिकरिक वेपसाइड iitk.ac.in पर जाकर लोगिन करना होगो अमिद्वार द्यान दे के इन पदों पर आवेदन करने के अंतिम दिती 9 नॉम्बर 22 है वाई दे के आई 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 टी कानपूर के और सजारी सुचना के नुसार आधार नंबर देने का काम तेजी से चल रहा है वाई आने वाले कुछ मैनों में से पूरे देश में लागो किया जा सकता है आपको बतादी कि फिलाल सुला राज्यों में इस पर काम हो रहा है और कुछ जगह पर जन्म परमान पदर के साथ ये आधार नमबर भी दिये जा रहे हैं वहाई देखे बाद में बच्चों के 5 वर्स और 15 वर्स के उम्र पार करने पर उसे बायो मेट्रिक्स यानि उंगलियों के निसान और आखों के पूतली जैसी पहचान के जानकारे आधार नमबर के साथ जोड़ने होगी बिहार में बिहार में बेरुजगार वावो का सरकार देती है बेरुजगारी भत्ता है ऐसे कर्यावेदन साथ सरकार जानती है कि राज में औसर की कमी है और सरकार इतनी सक्षम नहीं है कि हरी वाओ को रुजगार दे से केसीरे वाओ को तब तक बेरुजगारी भत्त दिया जाता है जब तक उनकी नौकरी नहीं लगती वाईदे के बिहार में बेरुजगारी भत्त प्राप्ट करने के लिए पहली सर्तिया कि आवेदक के परिवारिक आई 3,00,000 याश से कम होनी चाहिए दूसरी बात आवेदन करने के लिए उमिद्वार के आयो 21 वर्स से 35 वर्स तक होनी चाहिए बिहार बिरुजगारी भत्ता योजना में ओलाइन आवेदन करने के लिए सबसे पहले आपको मुखी मंतरी निश्चा इस्वाई सहाता भत्ता योजना के अधिकारिक बैवसेट पर आना होगा आवेदक करता के पास उसके दसवी बारवी या उसके उचे डिगरी के सारे सेक्षिनिक वे उता परमान पत्र होने जरूरी है आई परमान पत्र, बैंक अकाउट, मॉबाइल नमबर और पासपूर्ट साइज फोटो होना जरूरी है सराबंदे मामलों में अब दक एक लाग से ज़्यादा की गिरफतारी टॉप पर पढ़ना रहतास अंतिम पायदान पर ज़्यादे के बाड़ी कबर बिहार में इस साल जन्वारी से लेकर अब दक सराबंदे मामले में पुलिस विभाग ने एक लाग नो हजार पान सो पैसेट लोगों को गिरफतार किया है वहीं देखे सबसे अधी गिरफतारी पढ़ना में हुई है टॉप पांच जिलो में नालंदा बाका भागलपूर और बकसर सामिल है वहीं नालंदा दूसरी बाका तीसरी भागलपूर चोते और बकसर पाचवे स्थान पर है करमे देखे गंडग परुफान के कारण गंगा का जलस्तर में तेजे से बढ़ोतरी दिखी जा रही है वहीं गोपाल गंग पश्चिमी और पुर्वी चमपारम ने बड़ी आबादी बार्ड का पानी बहरने से प्रबावित हुई है साथे देखे गंगा का जलस्तर भी तेजे से बढ़ रहा है इतर मौसम विभांग नराज के पांच जिलों में बारेस और बिजली को लेकर अलर्ड भी जारी किया है आपको बता देखे गंगा बेराज के बाद बुद्वार को कोसी बेराज के विच अपन में से पचीस गेट कोले गए है इस कारण सुपोल सहरसा के कई इलाकों में नदी के जलस्तर में तेजी से बढ़ रहा है बाकसर में गंगा नदी का जलस्तर तीन सेंटीमीटर परती घंटे के इसाब से बढ़ रहा है वाईदे के आसपास के इलाके डूब चुके है प्रासासन नेचले इलाकों में अलर्ट जारी किया है वहीं लोगों के फसले तबा हो जुकी है गर डूब चुके है वो प्लाइन करने को मजबूर है वाईदे के मौसम विवाग ने आज बिहार के पांच जिलों में बारिस और बिजली को लेकर अलर्ट जारी किया है जिसमें भागलपूर, जमुई, मुंगेर, बाका और खगडिया सामील वई राजबर में पच्वा का प्रबाव 10 से 12 किलोमीटर पर दिघंटा का बना हुआ ह साथ दे के मौसम विवाग के मौताबिक बिहार में 18 अक्टूबर तक मौसम सुस्क रहेगा, इस दोरान लो प्रेसर अरिया के बज़ा से आसमन पर हलके बादल चाहे रहेंगी बारी कवर में देखे अब देश बर में अपनाया जाएगा बिहार का बिजली स्मार्ट मिटर केंदर ने बनाया रोल मोडल जा देखे बारी कवर बिहार के स्मार्ट मिटर को लेकर बिहार अब देश बर में रोल मोडल बन गया है अब देश के सभी राज्जों में बिहार के तज पर स्मार्ट प्रेपेड बिजली मिटर अपनाया जाएगा वहाई देखे केंदर सरकार ने अब सभी राज्जों को ये मोडल अपनाने को का दिया है पर असल सुकुरवार को राजस्तान के उदाइपुर में एक समेलन आयोजित किया गया था जिसमें देश बर के उरजा मंद्रे सामिल हुए थे वहाई देखे इसमेलन के दोरान केंदर और जामंत्रे आरके सिंग ने बिहार की स्मार्ट मिटर मॉडल के अलोचना के इतना ही नहीं उन्होंने देश बर में बिहार मॉडल को अपनाने की बाद भी का दिया है बाड़ी ख़र में देखे बिहार उप्चुना में आरजडी के लिए प्रचार नहीं करेंगे जगदानन सिंग इस्टार प्रचार को की लिष्ट से नाम गायब बाड़ी ख़र बिहार के गोपाल गण और मुकामा बिदानसवा सीड पर होने वाले उप्चुना में आरजडी प्रदेश दच जगदानन सिंग का नाम इस्टार प्रचार को की लिष्ट में सामिल नहीं है बाड़ी देखे आरजडी सुप्रेम लालो प्रसाद यादाव और डिप्टी सेमत तजस्वी से नाराजगी की ख़बरों की बीच जगदानन सिंग उप्चुना में प्रचार नहीं करेंगे तेज सरकार में आरजडी कोडी से अधिकतर मंत्री दोनों सिटोर प्रचार के लिए जाएंगे हाला कि आरजडी सुप्रेम लालो प्रसाद यादाव उनकी पतनी वह पूर्व सीम राबडी देवी बेटी एवं सांसद मिसा भारती प्रचार नहीं करेंगी आगे देखे रेल यात्रों के लिए जरूरी खबार है पटना जक्सन पर बदल गया टिकट काउंटर यात्रा करने से पहले जरूर पड़े आपको जानकारी के लिए बता दे कि हैं काउंटर बटना जक्शन के पस्चिमी छोर पर आरचित काउंटर के पास हुआ करता था वहाँ पर आरचित टिकट पर सफर करने वोले यात्रियों को टिकट लेने में परिसानी का सामना करना पड़ता था इसी बज़े से इसके जगा को बदल दिया गया है वाईदे के मेडिया रिपोर्ट्स के अनुसार अनाराचित काउंटर के जगा बदलने को लेकर लोगो द्वारक कई बार राजसबा सदैस विबेक ठाकूर से अनुरोध भी किया गया था यात्रियों द्वारा अनुरोध किया जा रहा था कि अनाराचित टिकट काउंटर को पाले की तरह ही नेची कर दिया जा जिससे बुजूर को एवं दिव्यांग को टिकट के लिए परिसानी ना उठाना पड़े लोगों द्वारा अनोरोध किये जाने के बाद सांसद ने रेल प्रबंदग से इस बात की सिकायत की थी वाई देखे राजसबसदय से विवेक ठाकूर के अनोरोध पर रेल प्रबंदग द्वारा करवाई की गई और पहले की तरह ही अनाराचेत टिकाट काउंडर को परदी चला के पास ग्राउंड फ्लोर पर सिप्ट कर दिया गया इस टिकाट काउंडर में पहले के तरह ही बाराख खड़किया बनाए गई है बाड़कर में देखे बिहार में 75-35 वाले स्टुडियन को सरकार देगी पैसे जाने किस चातर को मिलेंगे कितनी रुपिये जा देखे राज के सरकार भी दलोय में पढ़ाई करने वाले बाच्चों के लिए याग बाड़ी खबर है चलो बीत्य वर्स के मुख मंतरी बालिका या बालग पोसा की योजना, चातर विर्थी योजना, साकील योजना, किसोरी, स्वास्त करिकरम योजना और बालिका, पोसान योजना की रासी अगले पकवारे के आंदर तक बाच्चों के ब्यांक खाते में डिबीटी के मादम से भेजी जाईए इसके लिए सिक्चा विवांग ने 4,310 करोड रुपिय की स्विकिर्थी दे दी है वाई देखे सिक्चा विवांग ने कक्चाओं में 4,475 पर 35 अपसिति के रिपोर्ड सबी 38 जिलों से मांगी है वाई आपके जानकारे के बता देखे मुईके मंतरी बालिका पोसा की योजना के तहद कक्चा 1-2 तक 600 रुपिय तिन से पांच तक 700 रुपिय और कक्चा 6-8 तक 700 रुपिय मिलते हैं बाड़ी खबर में देखे भारत ने सातवी बार जिता वीमें से एसिया कब फाइनल में स्री लंगा को 8 विकेट से हराया मनाना ने बनाए नाबाद कावन जादे के बाड़ी खबर भारत ने सातवी बार वीमें से एसिया कब का किताब जित लिया है जनुवार को केले गई फाइनल मुकाबले में भारती महिला टीम ने स्री लंगा को 8 विकेट से हरा दिया है मदादी की स्री लंगा ने टोस जित कर पहले बेटिंग करने का फैसला किया था बारती गेंद बाजो की बेतरीन प्रदसन के आगे स्री लंकाई टीम 20 वर में 9 विकेट खोकर पैसर रन ही बना पाई वही जवाब में भारत ने 8.3 वर में ही 2 विकेट खोकर 71 रन बनाते विए टार्गेट हसिल कर लिया में देखे इस मिर्ती मदाना ने चक्का जमा कर टीम इंडिया को किताबी जीत दिलाई वही मदाना 25 गेंद पर 51 रन बना कर नाबाद रही बाड़िकर में देखे भारत गलोबल हंगर इंडेक्स में पाकिस्तान से पेचे 6 पॉइंड गिर कर 17 वी नमबर पर पहुचा जा देखे गलोबल हंगर इंडेक्स में भारत की रैंकिंग में लगतार दूसरे साल गिरावट दर्ज की गई 22 के लिस्ट में हमें 107 रैंक मिली थी पिछले साल यह 101 नमबर था इस लिस्ट में कूल 121 देश समिल है पड़ोसी देश पाकिस्तान, मंगला देश और नेपाल ह हॉलमार्क लगता है, सरकार के तरब से जारे एक बयान में कहा गया है कि भारत की चवी खराब करने के लिए कि कई कोशिस साब देखी जा रही है बाड़े कार में देखे बिहार के बाराज जिलों में बनेंगे पिछड़ा कन्या आवास्य विद्दा लए जादे के राज सरकार ने बाराज जिलों में पिछड़ा वर्ग कन्या आवास्य प्लस्टू वा आवास्य हाई स्कूल के भवन निर्मान को हरी जंड देदी है इस बरकार इन बाराज भी दालेवा में 6244 एरा सकेगी राज सरकार ने इसके लिए 556 करोड की प्रसासनिक स्विकिरती दे दी है अगली बड़ेखर में देखिया मोकामा और गुपाल गांज विदानसवा उप्चुनाओ के लिए 40 और प्राचारगों की लेष्ट बीजिपी ने की जारी मोई आपको बता देखिया कि बीहार में 2 सिटो पर उप्चुनाओ हो रहा है बिहार वेधान सभथ की दो सीटों पर 3 नॉम्बर को चुनाव होंगे वहे 6 नॉम्बर को चुनाव के नतीजे भी सामने आएंगे वोकामा और गुपाल गन सीट पर भाजपा ने अपने उमिदवार के गोसना कर दिया है गुपाल गन से भाजपा ने कुसुम दिवी को टिकट दिया है अगले माई यानि नॉम्बर से धान के करेदी वही जाने इस बार कितना मैस्पे मिलेगा ज्यादे के बिहार के किसान भाईयों के लिए एक बड़ी खबर सामने आई है दरसल इस बार बिहार सरकार प्रदेश में अगले माई याने नॉम्बर से धान के करिदी शुरू कर देगा वायदे के सरकार ने इस के तैयारी राज भर में अभी से सुरू कर दी है जानकार के मुताबिक इस बार नितिश सरकार ने 45 लाग टन धान खरीदने का लच रखा है साथ आपको बता दे कि राज सरकार की और सजारी जानकारी के मुताबिग अगले माई यानि नॉम्बर की पाली तारिक से उत्तर और दचिन बिहार में धान के करीदी सुरू की जाएगी वाईदे के खरीब सतर दो जर बाइस तैस में एक रिड़ धान का नियुंतम समतन मूल दो जार साट रुपी और साधरन धान के लिए MSP दो जार चाली सुरू परतिक क्यूंडल निदारित किया गया है वाईदे के इस साल भी पिछले वर्स की तरह 45 लाक मेट्रिक टन धान और 20 लाक मेट्रिक टन चावल खरीद का लच रखा गया है वाईदे के इस बार 31 मार्दो जा 23 तक धान के खरीदी जारी रहेगी इस साथे में किसान अपने छेत के निदारित केंदरो परधान की बिकरी कर सकते हैं आज के लिए बस इतना ही इसी तरह बिहार के डेली निउस देखने के लिए आप अमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें